दोस्तों, सबसे पहले सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल दबाएं और सबसे पहले वाली ऑप्शन ऑल करें, जिससे हमारी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको फ़ौरन मिल जाएगी।
जय श्री राम भक्तों। सुबह के वीडियो में जो हमने आपसे प्रश्न पूछा था कि रावण की कितनी पत्नियां थीं, तो उसका उत्तर है तीन पत्नियां। चलिए आज की कथा श्रवण करते हैं। आज की कथा है ज्ञानी व्यक्ति बड़ा या ईमानदार व्यक्ति। आइए कथा श्रवण करें। एक बार एक ज्ञानी और ईमानदार व्यक्ति में झगड़ा हो गया। ज्ञानी कहता था कि मैं जहां भी जाता हूं पूजा जाता हूं, परंतु ईमानदार व्यक्ति ने उसकी बात पर नाराजगी जताई और कहा कि ईमानदार और सत्यवादी व्यक्ति का ही सब जगह आदर होता है, बेईमान को हमेशा अपमानित होना पड़ता है। इस पर ज्ञानी व्यक्ति बोला, यदि मनुष्य में ज्ञान होगा तभी तो बेईमानी और ईमानदारी का अंतर उसके समझ में आएगा। तब उस ईमानदार व्यक्ति ने कहा, व्यक्ति बेईमानी भी करे और ज्ञानी भी हो तो फिर जीत किसकी होगी? ज्ञानी बोला, जीत तो ज्ञानवान की ही होगी। अब दोनों ने एक दूसरे की परीक्षा लेने की ठान ली। ज्ञानवान व्यक्ति एक साधु का रूप धारण कर राजा के दरबार में गया। राजा ने साधु को अपने बराबर में आसन दिया और उसका बड़ा सम्मान किया। साधु की बातें सुनकर पूरा दरबार गदगद हो गया। जब साधु दरबार से लौटने लगा तो ईमानदार व्यक्ति ने कहा, साधु अब मेरी बारी, मैं जो कहूं वही करना, फिर देखना कि ज्ञान जीतता है या ईमानदारी। ज्ञानवान व्यक्ति को तो अपने ज्ञान पर घमंड था ही। अब ईमानदार व्यक्ति ने राजा के खजाने में जाकर वहां जितना भी धन रखा हुआ था सब उठा लिया। यह देखकर खजांची ने चोर चोर चिल्लाना आरंभ कर दिया। पकड़े जाने के डर से ज्ञानी व्यक्ति तो मौका देखकर वहां से भाग गया, किंतु साथ गए साधु महाराज पकड़े गए। राजा के सामने सारी हकीकत आई तो राजा ने साधु को हथकड़ी डालकर सारे शहर में घुमाने का आदेश दे दिया। जब वह भीड़ के मध्य शहर के गलियों से ले जाया जा रहा था, तभी भीड़ में उपस्थित ईमानदार व्यक्ति ने मौका पाकर उसकी हथकड़ियां खोल दी। हथकड़ियां खुलते ही ज्ञानी व्यक्ति वहां से भाग छूटा और किसी तरह बसते बसते अपने घर पहुंचा। शाम को फिर दोनों व्यक्ति मिले। ज्ञानी व्यक्ति ने कहा, तुम ठीक कहते थे मित्र, ज्ञान के साथ व्यक्ति को ईमानदार भी होना चाहिए। बेईमानी करने वाला व्यक्ति अगर ज्ञानी भी है तो उसको अपमानित होना पड़ता है। अतः विजय अंततः ईमानदार व्यक्ति की ही होती है। दोस्तों, हमें भी अपने जीवन में ईमानदार ही बने रहना चाहिए। दोस्तों, आपको यह कथा कैसी लगी? अपने विचार और सुझाव कमेंट में जरूर दें। हमारे कथाओं को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, हमारी कथाओं को शेयर जरूर करें जिससे लोगों को अच्छा ज्ञान प्राप्त हो। जय श्री राम भक्तों।